बहुत ही टेस्टी बहुत ही क्रिस्पी बने हैं इन्हें गर्मा गर्म हरे धनी की चट्नी के साथ परोसिये सबको बहुत अच्छे लगेंगे नमस्कार निशामदलिका.com में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे चावल के आटे के बड़े तो आए बनाना शुरू करते हैं इसके लिए हमने एक कप दही लिया है तो यह हमने डाला एक कप दही और यह एक कप पानी हमने एक कप चावल का आटा लिया है दीरे दीरे डालेंगे गैस ओन नहीं है हम अभी इसका घोल बना रहे हैं और इसे घोलते जाएंगे अच्छे तरीके से घोल लेना है लंप्स न सब्सक्राइब लिए एक दम स्मूध गोल बन गया है इसमें हम तीन चौथाइच छोटी चमच नमक डाल देंगे और यह दो तीन हरे मिर्च हमने काट लिया है बीज अटा दिये हैं तो बहुत ज्यादा तीके नहीं है और यह एक इंच अधरक कर टुकड़ा जो हमने ग्रेट करके ले लिया है इनने भी अच्छे तरीके से मिला लेंगे और अब हम इस गोल को पकाएंगे तो गैस ओन कर देते हैं और हमें इसे डो की फॉर्म में आने तक पकाना है लगातार चलाते रहेंगे और जो हमारा इस पैतुला है वह बिल्कुल कढ़ाई के तले में चलना चा इसे भी लग सकता है दूसरे इसमें गुट्लियां आ सकती है कि यह एकदम दो फॉर्म में आ गया है पक चुका है इसमें थोड़ा साहरा धनिया डाल देते हैं और अच्छे से मिला देते हैं तो यह वड़े के लिए हमारा डो बन के तयार हो गया और इसे बनने में चार से 5 मिनिट लग जाते हैं वड़े तलने के लिए तेल गरम कर लेते हैं हमारा डू थुछ तंडा हो गया है हैं हैं हेंडिल कर सकते हाथ पर हलका सा तेल लगा लेंगे और थोड़ा सा । डौ ले लेंगे इसे हम गोल करेंगी और थोड़ा सा चप्टा कर देंगे, इसके बाद हम उंगली से इसमें होल करेंगे, शेप दे देंगे इसको वड़े का, यह हमारा वड़ा तैयार हो गया, तो पांचे वड़े हम इस तरीके से तैयार कर लेते हैं पहले, तेल को चेक कर लेते हैं, थोड़ा सा दो हम तेल में डाल देंगे, और दो अच्छे तरीके से तला जा रहा है, अच्छे बबल आ रहे हैं, हमें वड़े तलने के लिए मीडियम से थोड़ा से जाधा गरम तेल चाहिए, बहुत जाधा गरम तेल ने चाहिए, वड़े तलने के यह डाल देता है फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और वड़ों को दो तीन मिनिट तक तलने देते हैं कि यह तैर कर थोड़े ऊपर आ जाए तीन मिनिट हो गया और हमारे वड़े भी थोड़ा नीचे से सीख गया है तो हम इन्हें पलट देते हैं और इन्हें दोनों और से अच्छे गुल्डन ब्राउन होने तक तलते हैं यह अच्छे गुल्डन ब्राउन तल कर तयार हो गया है और सारे बड़े हमें इसी तरीके से तलने हैं सारे बड़े हमने तल कर तयार कर लिए और एक बार के बड़े तलने में आट सी नौ मिनिट लग जाते हैं इतने डो से आमने 17 बड़े बनाकर तयार किये हैं चावल के बड़े सर्फ करने के लिए तयार हैं बहुत ही टेस्टी बहुत ही क्रिस्पी बने हैं इन्हें गर्मा गर्म हरे धन्य की चट्नी के साथ परोसिये सबको बहुत अच्छे लगेंगे और उन्हें बनाने में आपको कोई ध्यार नहीं रखना बहुत ही आसान है तो आपने बनाईए खाईए और अपने अन्हों मिलसा शेयर किजिए और मुझे ये भी बताईए कि मुझे आपके लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिए